ये दुनिया मांगती है एक हीरो जो दुश्मन को कर देता है जीरो क्योंकि उसका चक्कर देता कर BEYBLADE BURST TURBO किसी को ना छोड़ेगा सारे रिकॉर्ड वो तोड़ेगा सबसे आगे दौड़ेगा BEYBLADE BURST TURBO हाँ सबका गुरु होगा जब भी वो शुरू होगा खेल सबका खत्म होगा BEYBLADE BURST TURBO।
So hey guys welcome back to another episode. तो शुरू करते हैं हम अपना BEYBLADE BURST TURBO सीजन का एपिसोड नंबर फोर का एक्सप्लेनेशन और वीडियो लास्ट तक देखने क्योंकि वीडियो के लास्ट में शूट आउट मिलेगा। तो शुरू करते हैं वीडियो को। तो अपना एपिसोड फोर शुरू होता है और हम देखते हैं इस एपिसोड का नाम है let it Z Breaker. और एपिसोड की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है कि लास्ट फाइट जो हुई थी वो हुई थी fubuki, वो हुई थी aiger वर्सेस रेंटारो की, जिसमें दोनों काफ़ी ज़्यादा थक गए थे और वहीं पर सो गए थे फाइट करते करते। तो हमें अगले दिन का सीन दिखाया जाता है कि aiger अब अपने टेंट में सो रहा है जो कि बेगोमा एकेडमी के पार्क में लगा हुआ है और उसके आसपास काफ़ी सारे पालतू जानवर हैं जो उसके साथ दोस्ती कर चुके हैं। और यहाँ पर aiger अपने टेंट के चारों तरफ अभी सफाई कर रहा होता है और वहाँ पर एक खरगोश आता है जिसे वो खाना खिलाता है और वो काफ़ी ज़्यादा खुश है क्योंकि उसे यहाँ पर अपने घर जैसा ही माहौल मिल रहा है। और फिर वह जाता है अपने स्कूल यानी बेगोमा एकेडमी में पहली बार, और लेकिन वहाँ पर जितने भी स्टूडेंट होते हैं वो सिर्फ aiger को देख रहे होते हैं। aiger पूछता है ये सब क्या हो रहा है, ये सब मेरी तरफ क्यों देख रहे हैं? तो उसकी बहन टारो बताती है क्योंकि उसने पिछले दिनों हंड्रेड ब्लेडर्स को हराया था और साथ में fubuki के साथ मैच किया था और रेंटारो के साथ भी मैच ड्रॉ करा था, तो इस कारण से सभी लोग उसे अटेंशन दे रहे हैं। तो इस बात से aiger काफ़ी ज़्यादा खुश होता है। वो जब एक जगह जाता है तो वहाँ पर देखते हैं काफ़ी ज़्यादा भीड़ जमा होती है। बेगोमा एकेडमी के ऑडिटोरियम में काफ़ी ज़्यादा भीड़ इकट्ठा होती है। aiger पूछता है यहाँ पर इतनी ज़्यादा भीड़ क्यों है? जब वे उस ऑडिटोरियम के पास जाता है तो वहाँ पर उसे मना कर दिया जाता है, उसे अंदर नहीं आने दिया जाता। उसे aiger ने पूछता है कि मुझे अंदर क्यों नहीं आने दिया जा रहा? तो एकेडमी के ग्रुप वाले लोग बताते हैं क्योंकि तुम अभी किसी भी ग्रुप का हिस्सा नहीं हो, इसलिए तुम अभी अंदर नहीं आ सकते। तो इस बात से aiger काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाता है और उस ग्रुप के अंदर होते हैं fubuki, सुओ और बाकी सारे ब्लेडर्स होते हैं जो कि स्क्रीन की तरफ देख रहे होते हैं क्योंकि एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट अभी होने वाला होता है। और यहाँ पर अनाउंसमेंट चालू हो जाता है और हमें एडवर्टीजमेंट में यानी उसी एलसीडी में दिखाया जाता है कि वहाँ पर वर्ल्ड के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन आई है। वर्ल्ड अभी world champion है। अब aiger को ये सब चीज़ें देखनी थी तो उसकी बहन जो टारो होती है वो क्योंकि कंप्यूटर एक्सपर्ट है तो अपने टेबलेट में aiger को इन्फॉर्मेशन दिखाती है। aiger उसके बारे में देखता है कि उसमें वर्ल्ड के बारे में बताया जा रहा है कि वर्ल्ड का भी बेसिकली प्रेजेंट टाइम में एक टूर्नामेंट में मैच चल रहा है उसका टाइटल स्पॉन्सर के लिए, और वर्ल्ड का मैच हो रहा है curd के साथ। curd को हमने गाइस देखा था BEYBLADE BURST EVOLUTION में लास्ट बैटल में जब वॉल्ट उसको हराता है और वो वापस अपने अंडरग्राउंड वर्ल्ड में चला जाता है curd, और अभी उसके बाद हमें टर्बो सीजन में इसकी बैटल देखने को मिल रही है। तो curd वापस आ गया है, वो वॉल्ट को चैलेंज करने आया है। बेसिकली curd ने अभी जितने भी ब्लेडर्स है सबको हराने के बाद वो यहाँ पर पहुँचा है और ताकि वो वॉल्ट से उसका टाइटल स्पॉन्सर ले सके। तो यहाँ पर वॉल्ट कहता है कि तुमसे दोबारा मिलकर खुशी हुई curd, अब देखते हैं कि तुम कितने ज़्यादा स्ट्रांग हुए हो। और दोनों के बीच बैटल शुरू होती है और पहले राउंड में दोनों ने ड्रॉ कर दिया होता है, दोनों के एक पॉइंट होते हैं और सेकंड राउंड स्टार्ट होता है। सेकंड राउंड में three two one let it Volt अपने पूरी पावर से वंडर वेल्ट्रिया को लॉन्च करता है और वहीं curd लॉन्च करता है अपने कालजार को। यहाँ पर कालजार की हम जैसे कि जानते हैं स्पेशल एबिलिटी है कि वह जंप करके भी अटैक कर सकता है और वहाँ पर दोनों के बीच घमासान युद्ध चालू हो जाता है। दोनों बेब्लेड एक दूसरे के ऊपर काफ़ी ज़्यादा पावर से अटैक कर रहे होते हैं और यहाँ पर वॉल्ट जो होता है वो अपने एग्रेशन मोड में जाता है और वेल्ट्रिया को पुकारता है। वेल्ट्रिया की स्पीड बाहर आती है, वहीं कालजार वहाँ पर बुलाता है, curd बुलाता है कारजार को, कालजार की स्पीड आती है और यहाँ पर curd बोलता है कि अब लगता है मैं जीत जाऊँगा और दोनों एक दूसरे के ऊपर अपने स्पेशल अटैक करते हैं। यहाँ पर aiger काफ़ी ध्यान से ये सब देख रहा होता है। तभी कालजार जो होता है वो वेल्ट्रिया पर अपने स्पेशल अटैक करता है, लेकिन वेल्ट्रिया के पास है टर्बो। टर्बो अपग्रेड होने के कारण वेल्ट्रिया जो होता है वो कालजार को बस्ट फिनिश कर देता है एक सिंगल स्ट्राइक में। ये देखकर curd काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाता है कि शायद ये है टर्बो बेब्लेड की असली ताकत। और यहाँ पर गाइस थ्री वन के स्कोर से वॉल्ट आओ जीत जाता है और अपने टाइटल को बचाने में वो विनर होता है। तो यहाँ पर सभी बंदे वर्ल्ड का मैच देख चुके हैं एलसीडी पे और यहाँ fubuki अपने ब्लेड एम्परर फोनियस की तरफ देखता है और यहाँ पर aiger के अगले ही भाई यहाँ सपने चल रहे हैं। aiger सोच रहा है कि एक दिन मैं भी वर्ल्ड को ऐसे ही हराऊंगा और उसका टाइटल स्पॉन्सर ले लूँगा। और यहाँ पर वो सपनों में इतना खो जाता है कि उसका बेब्लेड नीचे गिर जाता है, यानी जेड अकिलीस, और वे अपने बेब्लेड को इधर उधर खोजता है। तभी उसके बेब्लेड को उठा लेते हैं वाइल्ड बैक गैंग के बंदे। वो अकिलीस को उठा लेते हैं और वहाँ से उसे लेके भाग जाते हैं। aiger बोलता है मुझे मेरा बेब्लेड वापस करो, लेकिन वो लोग नहीं मानते हैं। यहाँ पर तभी जो टोको होता है वो ये सब देख लेता है कि वो बंदे जो हैं वाइल्ड बैक गैंग के बंदे हैं और वो जी अकिलीस को लेके भाग रहे हैं। टोको इस बात से काफ़ी ज़्यादा नाराज़ होता है और वो कहता है उन बंदों से कि तुम अकिलीस का अकिलीस को वापस कर दो aiger को, लेकिन वो बंदे नहीं मानते और वो कहते हैं तुम्हें हमारे साथ पहले बैटल करनी होगी। इस बात से गाइस जो टोको होता है वो कहता है ठीक है हम चलते हैं और तुम्हारे साथ बैटल करते हैं, यदि हम जीत गए तो तुम्हें aiger का बेब्लेड उसे वापस करना होगा। अब यहाँ गाइस aiger आसानी से उन तीनों बेब्लेडर को हरा देता है, लेकिन हारने के बाद भी गाइस वो बंदे मतलब हार नहीं मानते और वो कहते हैं कि नहीं हम इस जी अकिलीस को तोड़ देंगे क्योंकि इस बेब्लेड ने हमारे कैप्टन को हराया है, हमारे कैप्टन के साथ इसने ड्रॉ किया, हम नहीं चाहते कि हमारे कैप्टन से कोई आगे निकले। अब उसकी ये सब बातें सुन के वहाँ पर आ जाता है गाइस रेंटारो। रेंटारो काफ़ी ज़्यादा गुस्से में होता है और उस लड़के का हाथ पकड़ लेता है और वो कहता है तुम ये क्या कर रहे हो? तो बताता है नहीं हम कुछ नहीं कर रहे, हम बस इसके बेब्लेड के साथ। तभी वो उसे चुप करा देता है। रेंटारो बोलता है ये सब चीज़ें मैं अलाउ नहीं करूँगा, तुम्हें aiger को उसका बेब्लेड वापस कर देना चाहिए। तभी वो सभी काफ़ी ज़्यादा उदास हो जाते हैं। रेंटारो उनसे कहता है ये सब चीज़ें हमारे गैंग की जो इज्जत है उसे धूल में मिला रही है, तुम्हें ये सब चीज़ें नहीं करनी चाहिए। वो अपने बंदों को चिल्लाता है और aiger को उसका बेब्लेड वापस करता है, उसे माफ़ी मांगता है। aiger कहता है कोई बात नहीं, लेकिन तभी उसके पीछे पीछे वहाँ पर fubuki आ गया होता है। fubuki को पता चलता है कि टोको यहाँ पर इसलिए उसे ढूंढता हुआ वो यहाँ पर आया है और वो यहाँ पर कुछ और ही समझ लेता है रेंटारो को। रेंटारो को कहता है कि तुम ये सब क्या कर रहे हो रेंटारो, तुम्हारे बंदे aiger का बेब्लेड लेके यहाँ पर आए थे और मैं ये सब चीज़ें अलाउ नहीं करूँगा, मैं तुम्हें बेब्लेडर नहीं मानता। ये सब बातें सुनकर गाइस वो रेंटारो को भी गुस्सा हो जाता है। वो कहता है तो ठीक है चलो आज फैसला हो ही जाए fubuki, चलो अपना बेब्लेड निकालो मेरे साथ फाइट करो।
तो यहाँ पर फुबुकी भी तैयार हो जाता है। इनका जो पिछला मैच हुआ था गाइस, हमें पता चला था उसमें जो रेंटारो था वो जीत गया था फुबुकी से। तब से फुबुकी काफ़ी ज़्यादा मेहनत कर रहा है और फुबुकी आज अपनी इज्जत को बचाने के लिए गाइस यहाँ पर फिर से बैटल करने के लिए हाजिर हो गया है। aiger ये सब देख के काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हो जाता है। वो कहता है हमें एक और बेस्ट मैच देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर मैच शुरू होता है रेंटारो वर्सेस फुबुकी का। दोनों आ जाते हैं बेस स्टेडियम के पास और three two one let it rip, दोनों अपने अपने BEYBLADE लॉन्च कर देते हैं। दोनों BEYBLADE काफ़ी जोर से एक दूसरे को टक्कर मारते हैं और यहाँ पर जो क्रैश रॉक टावर होता है वो अपना साइक्लोन लूप स्टार्ट कर देता है। लेकिन जो फोनियस होता है उसके पास इस बार नई ट्रिक होती है। रेंटारो अपनी पूरी पावर लगा रहा होता है और वो अपने स्पिरिट को बुलाता है। एम्परर फोनियस भी अपने स्पिरिट को बुलाता है और यहाँ जो एम्परर फोनियस होता है वो रेंटारो के BEYBLADE के ऊपर अटैक करता है और सिंगल स्ट्राइक से गाइस उसे बस्ट कर देता है। रेंटारो ये बात से काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाता है कि फुबुकी ने उसे सिंगल स्ट्राइक से कैसे बस्ट कर दिया। aiger ये सब चीज़ें काफ़ी ध्यान से देख रहा होता है और उसे कुछ समझ में आता है। यहाँ पर फुबुकी वापस जा रहा होता है और वो कहता है ये था मेरे BEYBLADE स्टाइल, मुझे अब तुम्हें पता चल गया होगा कि तुम्हें अपनी कामयाबी को अपने सर पर नहीं चढ़ाना चाहिए। तो यहाँ पर गाइस ये सब बातें सुनकर रेंटारो काफ़ी ज़्यादा गुस्से में आ जाता है और वहाँ पर वो सोचता है कि आखिर ऐसा हो कैसे गया, मेरा क्रैश रॉक टावर बस्ट कैसे हुआ। तभी aiger जो होता है वो वहाँ पर उसे बताता है क्योंकि तुम्हारा क्रैश रॉक टावर काफ़ी ज़्यादा भारी है इसलिए उसकी अटैक भी काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन इसका उस पर नेगेटिव इम्पैक्ट भी पड़ता है। सामने वाला जब अपनी फुल पावर से क्रैश रॉक टावर के ऊपर हमला करता है तो वह डिफेंस नहीं कर पाता, यही उसका सबसे बड़ी कमजोरी है। ये बात रेंटारो काफ़ी ध्यान से सुनता है और उसे पता चलता है ये aiger के पास काफ़ी ज़्यादा स्किल है। और यहाँ पर गाइस रेंटारो अपने बंदों के साथ बैठा होता है, थोड़ा उदास भी होता है क्योंकि वो हार गया है मैच में। ये लोग उसे सपोर्ट कर रहे होते हैं, लेकिन तभी रेंटारो उठता है और अपना एक सूट केस निकालता है और उसमें से कुछ चीज़ें निकालता है और वो होती है वेट। वेट ट्रेनिंग को स्टार्ट करता है। काफ़ी सारे उसके पास वेट रखे होते हैं जिन्हें वो हाथों में पहनता है, पैरों में पहनता है और वह कहता है अब हम ट्रेनिंग इनके साथ करेंगे जिससे कि हमारी पावर बढ़ सके। और यहाँ पर सभी बंदों को वो वेट दे देता है और वह कहता है अब से हम अपनी तैयारी को दुगना करेंगे और अब से हम अपनी ट्रेनिंग स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पर अकिलीस जो होता है, aiger जो होता है वो अपने टेंट में वापस आ गया है और जी अकिलीस को देखता हुआ रात को यही सोच रहा है। वह उसी फाइट के बारे में सोच रहा है कि किस तरह से फुबुकी ने उसे हराया है रेंटारो को, और वह अपनी फाइट के बारे में सोच रहा होता है फुबुकी ने कैसे aiger को हराया था। तो वो यही सोच रहा होता है कि वो कैसे फुबुकी को हराए। उसके दिमाग में यही सारी चीज़ें चल रही होती है, वो प्लानिंग बना रहा होता है फुबुकी को हराने की। और यहाँ पर गाइस अगले दिन वो जाता है फुबुकी को चैलेंज करने और वो उसे बताता है कि तुम्हें मुझसे फाइट करनी होगी फुबुकी, क्योंकि मैंने वॉल्ट के साथ भी मैच किया है। ये बात सुनकर फुबुकी काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाता है। वो कहता है तुमने वॉल्ट के साथ कब मैच किया? तो फुबुकी बताता है कि जब वॉल्ट मेरे गाँव आया था टर्बो BEYBLADE अपग्रेड करने के लिए, तब मैंने उससे पहली बार फाइट की थी। ये बात सुनकर फुबुकी गुस्से में आ जाता है और वो कहता है ठीक है चलो मैं तुम्हारे साथ फाइट करता हूँ, लेकिन उसके बाद तुम्हें अपना घमंड छोड़ना होगा अगर तुम हार गए तो। aiger कहता है ठीक है आ जाओ, आज फैसला हो जाए। तो यहाँ पर एक और मैच हमें देखने मिलता है फुबुकी वर्सेस aiger का। पहला राउंड शुरू होता है, लेकिन उसके पहले वाइल्ड बैक गैंग का बंदा आके रेंटारो को बताता है, रेंटारो कैप्टन जल्दी चलिए, वहाँ पर फुबुकी वर्सेस aiger मैच हो रहा है। तो रेंटारो भी काफ़ी ज़्यादा एक्साइटमेंट हो जाता है, वो कहता है चलो अच्छा हम देखते हैं। और यहाँ पर सभी बंदे इकट्ठे हो जाते हैं बेगोमा एकेडमी के छत पे और यहाँ पर फाइट स्टार्ट होती है फुबुकी वर्सेस aiger की। एम्परर फोनियस ने अपने सेंटर ले लिया होता है और वो अपना एम्परर गार्ड इस्तेमाल कर रहा होता है।
जी अकिलीस के कोई भी अटैक उस पर टच नहीं कर रहे होते हैं और पहला अटैक जब जी अकिलीस उस पर करता है तो उल्टा जो जेड अकिलीस होता है वो रिंग आउट हो जाता है और पहला पॉइंट जाता है फुबुकी को। सेकंड बैटल स्टार्ट होती है यहाँ पर, लेकिन फुबुकी को पता होता है कि पिछले बैटल में आइगन ने उस पर ऊपर से अटैक किया था तो इस बार वो उसकी स्ट्रैटेजी जानता था, इसलिए उसने सेंटर को से हट गया। aiger के पूरे अटैक बेकार जा रहे होते हैं। रेंटेरो बोलता है फुबुकी ने ये पहले से ही चाल चल के रखी थी, उसे मालूम था aiger कैसे अटैक करने वाला है। aiger के पूरे अटैक खाली जा रहे होते हैं क्योंकि इस बार एम्परर फोनियस सेंटर में नहीं होता। एम्परर फोनियस इस बार अपने पूरी पावर के साथ अकिलीस पे अटैक करता है, लेकिन यही aiger का प्लान था। वो फुबुकी को बोलता है, फुबुकी तुम मेरे जाल में फंस चुके हो। और यहाँ पर जेड अकिलीस जो होता है वो बाउंड्री से टकरा कर वापस रिंग में आ जाता है और अपना लिमिट ब्रेक कर देता है aiger. और यहाँ पर जेड अकिलीस भी उसका साथ देता है और दोनों के मिली जुली ताकत से वे एम्परर फोनियस पे अपना Z Breaker मारते हैं और Z Breaker के साथ ही गाइस जो एम्परर फोनियस होता है वो बस्ट हो जाता है। Z Breaker की ताकत देख के फुबुकी भी हैरान हो जाता है और रेंटेरो भी यहाँ पर हैरान हो जाता है। सभी लोग यहाँ पर देखते हैं कि फुबुकी कैसे बस्ट फिनिश हो गया। यहाँ पर रेंटेरो समझ जाता है कि Z Breaker में काफ़ी ज़्यादा पावर है और ये aiger की असली ताकत है। यहाँ पर फुबुकी कहता है रेफरी अपना अपना रिजल्ट सुनाओ। तो यहाँ पर बताता है कि टू वन के स्कोर से aiger अकाबाने जीत चुका है। तभी वहाँ पर गाइस एक और नोटिफिकेशन आता है वहाँ पर और उन्हें पता चलता है कि गाइस वर्ल्ड टाउन ने अभी अभी एक घोषणा की है कि वे नेक्स्ट टाइटल मैच के लिए अपना बैटल करेगा, यानी वे अगला बैटल करने जा रहा है लुई शिरोसागी के साथ। तो यहाँ पर गाइस हमें एक पहाड़ी का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर एक ब्लेडर काफ़ी टफ ट्रेनिंग कर रहा होता है और यहाँ पर बिजली गिरती है, तभी हमें दिखाया जाता है ब्रूटल रुइनोर। तभी हम सभी जान जाते हैं कि ब्रूटल रुइनोर वहाँ पर स्पिन कर रहा होता है और यहाँ पर गाइस हमें दिखाया जाता है लुई शिरोसागी। नेक्स्ट एपिसोड में मैच होने जा रहा है वर्ल्ड वर्सेस लुई का, तो ये काफ़ी ज़्यादा खतरनाक मैच होगा। दो राइवल एक बार फिर से आमने सामने आ रहे हैं, वंडा वेल्ट्रियाक वर्सेस ब्रूटल रुइनोर। तो ये था गाइस episode 4 का एक्सप्लेनेशन और यहीं पर एपिसोड खत्म हो जाता है। तो वीडियो कैसे लगी कमेंट में बताना। और हाँ गाइस आज का जो शूट आउट जाता है वो जाता है एनिमे बॉय हिंदी चैनल को, तो भाई के चैनल को चेकआउट कर सकते हो, उनके चैनल को जाके भी आप subscribe कर सकते हो। तो यदि आपको भी शूट आउट चाहिए तो आप वीडियो में कमेंट कर देना, इस वीडियो पे कमेंट कर देना, नेक्स्ट वीडियो में आपको भी शूट आउट मिलेगा। तो वीडियो कैसे लगी लाइक करना, कमेंट में बताना। तो मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय बाय।